हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। पूरी बाई गरासिया। विश्व जल दिवस पर सुने आदिवासी महिला की कहानी। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये करके दिखाया है। अरावली के पहाड़ों में बसी हुई वीरान जगह है जहां आज भी सुविधाओं का अभाव है। सिरोही जिले के ग्राम पंचायत घरट की उपली उबरिया फली में निवास कर रही पूरी बाई की ये कहानी है। पूरी बाई ने बताया कि हम जहां निवास करते हैं वहां पीने की पानी की बहुत बड़ी समस्या थी। एक हैंडपम्प था, वो भी दो से तीन किलोमीटर दूर पहाड़ पार करके छोटे बच्चों को गोद में लेकर लाना होता था, जिससे आर्थिक व स्वास्थ्य को लेकर बड़ी परेशानी होती थी। मेरे फली में लगभग तीस घर निवास करते हैं। ये समस्या सबके साथ थी। C M F संस्था के साथ निभाकर दिलाई हिम्मत। पूरी बाई ने बताया कि एक दिन सेन्टर फॉर माइक्रोफाइनेंस संस्था प्रतिनिधि आए। उन्होंने बताया कि आपकी फली में हमारी संस्था पानी पीने का प्रबंध करानी चाहती है, अगर आप सबका साथ रहेगा तो। संस्था प्रतिनिधि ने हमारी फली के आठ से दस लोगों को सूचना देकर मीटिंग बुलवाई। सभी फली वासियों संस्था व फली वासियों के साथ पेयजल कार्य करने हेतु सभी नियमावली बताई। फली की महिलाओं ने बाद में उक्त संस्था के बारे में अपने परिवार में बताया, परंतु फली में मौजूद कुछ पुरुष मना करने लगे। मेरे घर वाले तो नाराज हो गए कि बाहरी लोगों पर भरोसा नहीं करना, लेकिन मैंने हार नहीं मानी, क्योंकि पानी लाने की बड़ी समस्या का सामना महिलाओं को झेलना पड़ता है। मैंने वहां बैठक का आयोजन करवाया, सभी की सहमति से कागजी कार्रवाई को पूरी करवाया। पहाड़ काट कर पगडंडी को बदला रास्ते में। पूरी बाई ने बताया कि कागजी कार्रवाई के बाद वहां कंस्ट्रक्शन का कार्य शुरू किया गया। धीरे धीरे चौबीस घरों को पानी कनेक्शन हेतु जोड़ा गया। पानी की टंकी इत्यादि बनने के लिए सामान आना शुरू हुआ, परंतु दो किलोमीटर दूर की गाड़ियां रुक जाती क्योंकि बड़े वाहन आने के लिए रास्ता नहीं था। पक्की सड़क से कंधे पर लाद कर सामान लाना पड़ा। अब पानी का बोरवेल खोदने हेतु बड़ी गाड़ी को फली में लाना था, परंतु फली में आने के लिए रास्ता केवल पगडंडी जैसा था, इसलिए गाड़ियों ने फली में आने हेतु मना कर दिया। गाड़ी वालों का कहना था कि बड़े वाहन है, इसलिए रास्ता बड़ा लगभग बारह से पंद्रह फीट का होगा, तभी गाड़ी आएगी। सभी फली वासियों ने हिम्मत हार दी, कहा कि अपनी किस्मत में पानी की सुविधा लिखी ही नहीं है। संस्था वालों ने भी कह दिया कि रास्ता होगा तभी गाड़ी आ पाएगी, नहीं तो स्कीम दूसरी जगह स्थानांतरण करना पड़ जाएगा। बाद में फली में जो जल उपभोक्ता समूह का गठन हुआ था, उसकी आपातकालीन बैठक बुलाई। बैठक में रास्ता बनाने के लिए एजेंडा रखा। बैठक में बात रखी कि सड़क सरकार नहीं तो हम खुद अपने हाथों से बनाएंगे। अगले दिन सभी महिलाओं ने हिम्मत दिखाकर फावड़ा गेती तगारी रोड लेकर पूरे ताकत के साथ रास्ता बनाने में जुट गए। मात्र बीस से पच्चीस दिन में रास्ता चौड़ा कर दिया, जिसके बाद बोरवेल की गाड़ी आ पाई और आखिरकार बोरवेल खुद। आज सभी के घरों में पानी संबंधी कोई समस्या नहीं है, सभी का स्वास्थ्य पहले से अच्छा रहता है। डब्ल्यू यू जी के साथ जे जे एम और आई ओ टी ने जुड़कर राज्य की पहली इंटरनेट योजना की घोषणा। सभी चौबीस घरों में पानी की सुविधा होने के बाद में हमारी स्कीम से इंटरनेट ऑफ थिंग्स और जल जीवन मिशन भी जुड़े, जिन्होंने हमारी स्कीम में सेंसर लगवाए, जिसमें पानी की मात्रा, गुणवत्ता की प्रतिदिन जांच होती है और डेटा केंद्र में जल मंत्रालय को सीधा ऑनलाइन रिपोर्ट होता है। ऐसी योजना देश में चुनिंदा और राजस्थान की एकमात्र योजना हमारे यहाँ स्थित है। कुछ वर्षों पहले हमारे फली में स्थानीय नेता भी नहीं आते थे। आज हमारी पेयजल योजना को देखने के लिए बड़े बड़े I A S, R A S अफसरों के साथ कई प्रशासन के अधिकारी एवं नेता देखने और निरीक्षण करने आते हैं। जागरूक टीवी की नागाणी से महेंद्र सिंह परमार की रिपोर्ट।